रुद्रपुर में बाबा जी ने दिए श्रद्धालुओं को दर्शन। लाखों की संख्या में पहुंचे श्रद्धालु। सवाल जवाब कार्यक्रम में श्रद्धालुओं ने लिया हिस्सा। जी हां, राधा स्वामी सत्संग ब्यास के संत गुरु बाबा गुरिंदर सिंह ढिल्लो जी महाराज ने किच्छा रोड पर स्थित रुद्रपुर राधा स्वामी सत्संग ब्यास केंद्र पहुंचकर लाखों की संगत को दर्शन देकर निहाल किया। बाबा जी स्टेज पर ठीक साढ़े नौ बजे से पहले सत्संग पंडाल में पहुंच गए थे। बाबा जी ने सत्संग में बाणी धुन सुनकर मन समझाई, कोट यतन कर यह नहीं माने, धुन सुनकर मन समझाई फरमाई। यह बाणी स्वामी हजूर जी महाराज की है, जिसमें बाबा जी बताते हैं कि इस वाणी में मन के ऊपर खोलकर बयान किया गया है कि कैसे मन विषय विकारों में डूबा हुआ है। स्वामी जी महाराज फरमाते हैं कि जब हम सब कौमों, मजहबों, सभी दुनियाई मजहबी किताबों पर अपने ख्यालों को रोककर विचार करते हैं तो हमें पता चलता है कि हमारे और परमात्मा के बीच में जो पर्दा है वह केवल मन का है। अगर उस पर्दे को हटा दिया जाए तो मालिक स्वयं हमारे सामने है। बाबा जी बाणी के जरिए समझाते हैं कि हम जो धार्मिक किताबें पढ़ते हैं, ग्रंथ पढ़ते हैं और सोचते हैं कि इससे हमारे कर्म कट जाएंगे, हमें परमात्मा मिल जाएगा, तो यह गलत है। यदि कोई पढ़ कर या फिर ग्रंथ को रट कर उसका पाठ करता है या सुनता है तो उससे विद्या बल अर्जित नहीं किया जा सकता। जैसे अगर हम कोई खाना बनाने की किताब बार बार पढ़ते हैं तो उससे खाना अपने आप तो तैयार नहीं हो पाएगा। खाना तो तभी बनेगा जब हम उस किताब से सीखकर खुद खाना बनाने का यत्न करेंगे। ठीक वैसे ही ग्रंथों और धार्मिक किताबों को पढ़ने का फायदा तब है जब आप उन्हें पढ़कर उन्हें अमल करते हैं। पंडित पढ़ पढ़ वेद बखाने, विद्या बल सब जाई, बुद्धि चतुरता काम ना आवे, आलिम रहे पछताई। और अमल का दखल नहीं है, अमल शब्द लो लाई। बाबा जी कहते हैं इसका मतलब यह नहीं है कि हमें धार्मिक ग्रंथों को, किताबों को पढ़ना छोड़ देना चाहिए, बल्कि इन्हें पढ़ें, लेकिन इन्हें पढ़कर अपने जीवन में अमल करें ताकि परमात्मा तक पहुंचने की आपकी राह सौखी हो सके, आसान हो सके।
वहीं सत्संग कार्यक्रम में सवाल जवाब कार्यक्रम भी हुआ, जिसमें लाखों की संख्या में दूर दराज से पहुंचे श्रद्धालुओं ने हिस्सा लिया। हमेशा की भांति बाबा जी ने श्रद्धालुओं द्वारा पूछे गए प्रश्नों को मुस्कुराते हुए और उदाहरण पूर्वक उत्तर देते हुए श्रद्धालुओं के मन की उलझनों को दूर किया। बता दें कि रुद्रपुर में दो दिन पूर्व से ही अलग अलग शहरों से हजारों लाखों की संख्या में संगत पहुंचनी शुरू हो गई थी। बाबा जी के दर्शनों के लिए एक लाख से भी अधिक की संख्या में अनुयायी रुद्रपुर पहुंच गए थे। इसके अलावा सेवादारों ने यातायात, लंगर, कैंटीन, सुरक्षा, पंडाल, पार्किंग और मोबाइल डिपॉजिट केंद्र का भी बड़े ही बेहतरीन ढंग से संचालन किया। सत्संग कार्यक्रम और सवाल जवाब के बाद दूर दराज से पहुंचे श्रद्धालुओं ने लंगर प्रसाद भी ग्रहण किया, जिस, जिसमें सैकड़ों की संख्या में सेवादार भाई बहनों ने अपनी निस्वार्थ सेवा दी। आपको बता दें कि अक्टूबर माह में आगामी सत्संग कार्यक्रम सात व आठ अक्टूबर को लखनऊ में होगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, अपने सभी दोस्तों के साथ इसको शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।